Hello everyone, welcome to science think. इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं qb64 को अपने पीसी में। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ओपन कर लेना है क्रोम। क्रोम ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है qb64.org, ये आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है एंड then search. इसे अगर आप सर्च करेंगे तो आपके पास में एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। इसमें नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर सबसे लेफ्ट में ऑप्शन दिया है डाउनलोड का। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो हमारी नेक्स्ट टैब ओपन हो जाएगी। इस टैब के अंदर आपको नीचे जाना है। यहाँ पर लिखा है डाउनलोड लिंक्स। यहाँ पर लिंक दिए गए हैं इसको डाउनलोड करने के। तो क्योंकि हम विंडोज के लिए देख रहे हैं तो विंडोज 32 बिट और विंडोज 64 बिट है। तो इनमें से आप कौन सा डाउनलोड करेंगे अपने पीसी के लिए, आप अपने कंप्यूटर में देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर सर्च किया कंप्यूटर, तो दिस पीसी के अंदर आप अगर देखेंगे प्रॉपर्टीज, तो कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज में यहाँ पर देखिए सिस्टम टाइप में लिखा होता है 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम। तो यानी मेरे, मेरे पास जो ये पीसी है, इस पीसी के लिए मेरे को 64 बिट का करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर लिखा है विंडोज 64 बिट, तो यानी मेरे को इन वाले लिंक से डाउनलोड करना है। अगर आपके पीसी की प्रॉपर्टीज में लिखा है 32 बिट तो आपको इस वाले लिंक से डाउनलोड करना है। तो मेरे में लिखा है 64 बिट, तो मैं क्या करूंगी, इस वाले लिंक पर क्लिक करूंगी। यहाँ पर लिखा है डॉट जिप, ये क्या है, जिप फाइल है। तो हमें यहाँ पर और किसी पे क्लिक नहीं करना है। किस पे क्लिक करेंगे, इस लिंक पे। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्या होगा, हमारे पास में डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर दिखा रहा है seven minutes six minutes left, तो इसका हम थोड़ा वेट कर लेते हैं डाउनलोड होने का। तो अब जो हमारी फाइल है ये डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और करना है शो इन फोल्डर। तो जहाँ पर ये डाउनलोड हुई है वहां पर ये आपको शो कर देगा डायरेक्ट। तो यहाँ पर ये डाउनलोडेड फाइल है, इस पर आपको राइट क्लिक करना है। तो यहाँ पर आएगा एक्सट्रैक्ट फाइल्स का ऑप्शन। तो इसकी जो फाइल्स हैं इनको हमें एक्सट्रैक्ट करना है। इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये आपसे डेस्टिनेशन पूछेगा कि कहाँ पर आपको इनको एक्सट्रैक्ट करना है। तो मेरे को ये यहाँ पर नहीं चाहिए, मेरे को चाहिए ये लोकल डिस्क सी में। इसके अंदर हम एक नया फोल्डर बना देते हैं qb64 के लिए, सिर्फ qb64 के लिए। तो मैंने जो इसके अंदर फोल्डर है उसको नाम दे दिया qb64। अब जो मेरी एक्सट्रैक्ट फाइल्स हैं, जो भी एक्सट्रैक्टेड फाइल्स होंगी वो इसके अंदर चली जाएंगी। अब हम कर देते हैं यहाँ से ओके। तो आप देख सकते हो ये किसके अंदर गई है, सी के अंदर qb64 में। अब हम करेंगे ओके। तो यहाँ पर ये आपको दिखा रहा है कितना परसेंट प्रोसेस हो गया है। तो अभी ये एक्सट्रैक्ट कर रहा है फाइल्स को।
तो आप देख सकते हैं एक्सट्रैक्ट हो गई है फाइल्स। तो मैंने जो डेस्टिनेशन चूज की थी वो थी लोकल डिस्क सी में। इसके अंदर मैंने ये फोल्डर का नाम दिया था QB64। तो इस पर हम क्लिक करेंगे, इसे खोलेंगे तो फिर से एक फोल्डर आएगा QB64 के नाम से ही। अब इसके अंदर आप यहाँ पर देखोगे ये जो ब्लू कलर का ये आइकन सा बन रहा है, यहाँ पर लिखा होगा QB64। और किसी में आपकी ये एप्लीकेशन नहीं है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा टाइप में लिखा होगा एप्लीकेशन, तो यही आपका जो है प्रोग्राम बनाने के लिए है। इतने केबी का है। इस पे आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है और करना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। इस पे आपको क्लिक करना है, देन येस। तो आपको ये प्रोग्राम्स बनाने के लिए तैयार है। इसके अंदर आप कोई भी प्रोग्राम्स लिख के दिखा सकते हैं। सबसे पहले मैंने लिख दिया CLS, then print, ठीक है। इसको हम F5 से रन करा के दिखा देते हैं एक बार। तो अभी थोड़ा सा टाइम लेगा। क्रिएटिंग EXE फाइल यहाँ पर लिखाएगा। अभी आपका आउटपुट दिखा देगा। ये रहा आपका आउटपुट। मैंने लिखा है प्रिंट science Think, तो इसने यहाँ पे प्रिंट कर दिया है science Think. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा आउटपुट। इस ब्लैक स्क्रीन के अंदर ये आउटपुट आपको इस तरीके से दे देगा। यहाँ पे आप कोई भी प्रोग्राम जो है टाइप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप QB64 को डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली सबसे पहले आपको क्रोम खोलना है, उसमें टाइप करना है qb64.org, उसके अंदर डाउनलोड का लिंक होगा। नेक्स्ट टैब में खुलेगा, वहां से आपका जो भी कंप्यूटर का है 64 बिट या फिर 32 बिट, उसकी आपको जिप फाइल डाउनलोड करनी है। जिप फाइल डाउनलोड करने के बाद फोल्डर के अंदर वो शो करेगा, वहां से आप एक्सट्रैक्ट फाइल कर सकते हैं किसी भी फोल्डर में जहां पे भी आपको उसको सेव रखना है। QB64 होगा डाउनलोड, उसके अंदर आप खोलेंगे तो यहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगी। इसी को आपको रन कराना होता है। QB64 application अलग से ही आपको यहाँ पे दिख जाएगी। इसको आप रन करा सकते हैं और प्रोग्राम्स को भी रन करा सकते हैं।
तो इस तरीके से आप जो है QB64 को अपने पीसी में डाउनलोड कर सकते हैं, Windows 7 में भी और Windows 10 में भी। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक दे दें, अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.